डिक्टिशिन गती 80 सब्द प्रतिमनट श्टार्ट अध्यक्ष महोदय सबसे पहले मैं अपने माननीय कारिकारी पार्षग महोदय का जिन्होंने बजट भासण दिया है और अपनी नीतियों की घोषना की है उसके बारे में उनको हिर्दे से बढ़ाई देना चाहती हूँ मैं या नहीं कहती की कोई क्रांती कारी परिवर्तन लाना चाहता है यह बजट लेकिन मैं या भी देखती हूँ की यह बजट जो है धीरे धीरे गती से समाजवाद की ओर बरता जा रहा है अपनी नीति से यह भूतकाल और वर्तमान दोनों को एक कड़ी में मिला कर हमें उज्वल भविश्य की ओर ले जाता है ऐसा मुझे कहना है इस भासर को पढ़ने से कि इसमें हमारा कोई भी वर्ग समाज का ऐसा नहीं है जिसे अच्छूता छोड़ा गया हो क्योंकि भारत वर्ष एक क्रशि प्रधान देश है और मैं यह समझती हूँ कि इस बजट के दोरान यह पूरी तरह से कोशिस की गई है कि ग्रामीन अर्थ व्यवस्था को जिसे हम अर्थ व्यवस्था की रीड भी कह सकते हैं उस धाचे में उस रीड की हड़ी को और भी ससक्त बनाने का पूरी तरह से प्रियत्न किया गया है हमारी ग्रामीन भाईयों के लिए जो कोशिस की गई है इस बजट के अंतरगत वह है उनको सिचाई के लिए कुएं गामों में उनके लिए पकी सडकें जिसे उनके खेत और घर दिली के साथ जोडने की कोशिस की गई है जितनी भी इसमें व्यवस्था की गई है उनसे ग्रामीर भाईयों को बड़ी भारी सहता मिलेगी उसके अतरिक्त ग्रामों द्योग के द्वारा जो रोजगारी का प्रबंद किया गया है उससे भी ग्रामीर अर्थ व्यवस्था को एक बहुत बड़ी सहता मिलेगी मैं इनका ध्यान इस ओर दिलाना चाहती हूँ कि जहां तक सिख्षा का संबंद है इस बजट में कोई विशेश प्रावधान नहीं किया गया है मैं यह नहीं कहती कि सिख्षा के दौरान ज्यादा स्कूल ना खोले जाए पर हमारी यह नीती होनी चाहिए कि भले ही स्कूल थोड़े खोले जाए पर सबसे बड़ी आवशकता इस बात की है कि सिख्षा की नीती में परिवर्तन की ज़्यादा आवशकता है क्यूंकि हम प्रजातंत्र में रहती हैं प्रजातंत्र को अगर हमें सफल बनाना है तो सबसे पहले हमें ऐसे नागिक चाहिए जिन्हें अपने अधिकारों और अपने कर्तव्यों का भली भाती ज्यान हो सिख्षा की वर्तमान नीती से हम अपने अधिकारों के परती ज्यादा सजग होंगे और कर्तव्यों के परती बिलकुल सजग नहीं होंगे सिरीमान मैं आपको बताऊंगा कि खेती में सुधार के बारे में हमारे कुछ लोगों का क्या विचार है हमने विबिन दिश्टी कोणों से अलग-अलग विचार किया है विशेश रूप से सबसे उची सीमा बांधने तथा सहकर कार के प्रश्ण पर किन्तु हम अनुभव करने लग गए है कि दोनों का आपश में गहरा संबंद है अगर हमारे देश में बड़े बड़े फार्म होते तो यह कल्पना की जा सकती है भले ही आप इससे सहमत ना हो कि उनका कार संचालन दक्षता से होता और उत्पादन में बहुत बल सकता और साथ ही साथ आधुनिक तौर तरीकों का विश्तार हो सकता भारत की मूल समस्या या है कि यहां जोत की भूमी छोटी है और टुकडों में बटी है साधारण तौर पर मैं कहूं कि यह एक दो यह तीन एकड़ है इतनी छोटी जोत की भूमियों से हमारे किसान केवल अपना काम भर चला सकते है लेकिन आधुनिक तौर तरीकों को अपनाने में बहुत कम प्रगती करेंगे अब सबसे उची सीमा बांध देने से ऐसा भी हो सकता है कि कुछ एक जो बड़े फार्म हैं उनमें काट छाट हो जो की प्रयोजन भी है अगर आप चाहते हैं कि प्रगती हो और आधुनिक तौर तरीकों का प्रचलाव और अधुनिक तौर तरीकों का प्रचलाएंग प्रचलन हो तब तो ये जो अनगिनत छोटे छोटे फार्म हैं इनको सहकारी ढंग से चलाना है जिससे कि वे आधुनिक उपायों का लाब उठा सकें सहकारी ढंग से कारिक करने से मेरा मतलब है विविद प्रकार से सहयोग देना हम सोचते हैं कि पहला कदम सहकार होना चाहिए और रिण के अलावा अन्य कई प्रकार से भी साहता की जा सकती है जैसे वस्थूओं को खरीदना और बेचना बीज खाद तथा इसी प्रकार की वस्थूओं को दिलाना दूसरा कदम है धीरे धीरे बीच वाले आदमी को हटा देना फिर दूसरी इस्थती आती है जिसको मिल जुलकर खेती करना कहते हैं यद्यपी उसमें भूमी पर अधिकार बना रहता है इस प्रकार का हमारा दृष्टी कोण है जिससे अधिक से अधिक सीमा की समस्या को सहकारों से अधिक से अधिक जोड़ा जा सके नहीं तो उत्पादन गिर जाने का भय है यह एक जटिल समस्या है जिस पर मनन हो रहा है सहकार से मेरा मतलब एक गाउं के सहकार से है और ज्यादा से ज्यादा दो तीन गाउं का सहकार भी हो सकता है यदि वे निकट से संबंदित हैं लेकिन हमारी सरकार इनकी भरपूर सहायता करेगी इस परकार का हमारा दिश्टी कोण है जिससे अधिक से अधिक सीमा की समस्या को सहकारों से अधिक से अधिक जोड़ा जा सके नहीं तो उत्पादन गिर जाने का भय है यह एक जटिल समस्या है जिस पर मनन हो रहा है स्टॉप इसी तरह की और डिक्टेशन पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें और ज्याद से ज्याद से शेयर करें मैं आपको इतना विश्वास दिलाता हूँ कि हमारी प्लेलिश्ट में उपलब सभी डिक्टेशन की बने